आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमारे पास है कथन और कारण में। कथन कहता है कि जड़त्व आघूर्ण के लिए उसकी अगर हमें गणना करनी है तो वस्तु के द्रव्यमान को इसके द्रव्यमान केंद्र पर संकेंद्रित माना जा सकता है। जबकि कारण कह, कहा जा रहा है कि दृढ़ पिंड का जड़त्व आघूर्ण इसके द्रव्यमान केंद्र से परितः अक्ष के सापेक्ष जो है वो शून्य होता है। ठीक? तो कथन और कारण में क्या संबंध होंगे वो हमें देखना है। तो कथन और कारण दोनों सही होता है और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण देता है, ये कहा जा रहा है ऑप्शन नंबर ए पर। कथन और कारण दोनों सही होते हैं लेकिन फिर भी कारण कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं दे पाता, तो ऑप्शन नंबर बी। कथन सही है कारण गलत है तो ऑप्शन नंबर सी, और कथन और कारण दोनों अगर गलत होते हैं तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर आएगा। ठीक है, तो अभी हम देखें कि मान लीजिए हमारे पास कोई पिंड है, ये हमने पिंड लिया, पिंड के लिए हमने ये कहा कि ये असंख्य कणों से मिलकर बना हुआ होगा, या हम कह सकते हैं कि मान लीजिए वो एन कणों से मिलकर बना होता है। ठीक, तो यहाँ पर एन कणों से मिलकर बना होगा, ये हम मान के चलते हैं। ठीक, प्रत्येक कण को अगर हम यहाँ पर दर्शा तो नहीं सकते हैं, लेकिन हम ये जानते हैं कि प्रत्येक कणों के लिए द्रव्यमान होगा। द्रव्यमान होगा तो उन्हें हम लिखेंगे M one, M two, M three, M four, कुछ इस तरह से एम एन तक। ठीक, अब हम देखते हैं कि मान लीजिए कोई एक अक्ष है जो इससे होकर के जाती है, एक अक्ष हमने ले लिया कुछ इस तरह से, अक्ष को नाम दे दिया ओ, ओ डैश। ठीक है, इसके परितः मान लीजिए पिंड को हमें घुमाना है, घुमाना है तो घुमाने के लिए हमें क्या करना होगा, उसे बल आघूर्ण प्रदान करना होगा। बल आघूर्ण प्रदान करने के बाद बल आघूर्ण अगर हम देंगे टाउ के रूप में इसे, ठीक है, तो उसमें कोणीय त्वरण अल्फा उत्पन्न होगा। जिस भी दिशा में उत्पन्न होगा ये कोणीय वेग से, एक निश्चित कोणीय वेग से उसी दिशा में घूमने लगेगी। ठीक है, तो ये हमने बता दिया। अब इस पिंड के लिए जो हमने बता रखा है जड़त्व आघूर्ण की गणना अगर हमें करनी है, ठीक है, तो जड़त्व आघूर्ण का मान कितना होता है आई के रूप में। आई के रूप में इसका मान होता है, कणों की स्थितियाँ भी अगर हम देख लें तो क्रमशः m1 के संगत स्थितियाँ R1, R2, R3, कुछ इस तरह से गुण का सूत्र यहाँ पर बनता है m1 R1 square, दूसरा m2 R2 square, इसी तरह से m3 R3 square और mn Rn तक इसके मान चलेंगे। ठीक है, तो इसे हम लिख लेते हैं, ये सिग्मा हमारे पास होता है एम आर स्क्वायर के रूप में। तो यहाँ पर हम कहाँ से शुरू करते हैं, यहाँ से हम शुरू करते हैं n बराबर एक से कहाँ तक, तो ये हमारे पास एक से शुरू होता है n तक। ठीक है, तो ये हमारे पास एक सूत्र रहा। तो अगर basic सा एक सूत्र हम लिखें कि जड़त्व आघूर्ण का सूत्र क्या होता है, जड़त्व आघूर्ण का सूत्र होता है I बराबर एम आर स्क्वायर के रूप में। ठीक, इसे लेकर के हम चलते हैं स्टेटमेंट की तरफ। स्टेटमेंट कहता है कि जड़त्व आघूर्ण की गणना के लिए वस्तु के द्रव्यमान को इसके द्रव्यमान केंद्र पर संकेंद्रित माना जा सकता है।
ठीक, अभी हमने क्या कहा, असंख्य कणों से मिलकर बना हुआ होगा, और अगर हम पूरे कणों को मिला करके उसके द्रव्यमान की बात करें तो उसे हम कैपिटल एम के रूप में लेंगे, और जो दूरी होगी मान लीजिए उसे हम आर के रूप में ले लेते हैं, उस द्रव्यमान केंद्र से वो दूरी, ठीक है। तो ये सूत्र हमारे पास वही बन जा रहा है, ये हमारे पास बन जा रहा है एम आर स्क्वायर के रूप में, ठीक है। तो ये इस पिंड के लिए रहा। अब हम पिंड पे ये कहें कि सारा जो द्रव्यमान है वो किसी एक बिंदु पर केंद्रित रहा होगा, इस केंद्र बिंदु को हम C O M centre of mass या द्रव्यमान केंद्र कहते हैं, ठीक। तो इस तरह से जो बोला गया है कि जड़त्व आघूर्ण की गणना के लिए वस्तु के द्रव्यमान को इसके द्रव्यमान केंद्र पर संकेंद्रित माना जा सकता है, तो ये सही है, ठीक है। अब इसके लिए देखिए कि कारण के तौर पर क्या कहा जा रहा है। कारण के तौर पर कहा जा रहा है कि दृढ़ पिंड का जड़त्व जो आघूर्ण है इसके द्रव्यमान केंद्र के से परितः अक्ष के सापेक्ष जो है वो शून्य होगा। देखिए कभी भी हम क्या लेते हैं, द्रव्यमान केंद्र पर अगर हम मान रहे हैं कि सारा द्रव्यमान केंद्रित है, ठीक है, और अगर द्रव्यमान केंद्र पर ही अक्ष मौजूद हो, द्रव्यमान केंद्र पर ही अक्ष मौजूद हो तो आर का मान क्या हो जाएगा, आर का मान शून्य रह जाएगा। आर का मान शून्य रह जाएगा तो द्रव्यमान केंद्र की परितः या उससे होकर जाने वाले अक्ष के सापेक्ष अगर हम दृढ़ पिंड के लिए जड़त्व आघूर्ण के मान को देखें तो वो शून्य होगा, ऑब्वियसली वो शून्य रहने वाला है, तो आई का मान यहाँ पर शून्य हो जाएगा, ठीक। तो अभी हम देखें तो कथन भी यहाँ पर सही है और कारण भी सही है, ठीक। अगर हम ये कहें कि कथन के लिए जो कारण सही है तो वो करेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो कथन सही है, कारण भी सही है, लेकिन कारण कथन का सही स्पष्टीकरण नहीं देता, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।